दिल्ली के कांग्रेस में अंतरकलह अब जगजाहिर हो गई है। पहले कन्हैया कुमार पर विवाद हुआ और अब उदित राज, जो भाजपा से सांसद थे, वह कांग्रेस में गए थे 2019 में, उन पर अंतरकलह अब शुरू हो गई है। विरोध हो रहा है उत्तर पूर्वी सीट और उत्तर पश्चिमी सीट को लेकर, जो उसके उम्मीदवार हैं उसको लेकर। तो उन तमाम बातों पर बात करेंगे, मगर उससे पहले औपचारिकता के लिए बता देता हूं कि आप देख रहे हैं Eknews24 और मेरा नाम हुआ रविकांत। तो जो indiaalliance को जो शुरू से ही अंतरकलह की लत लग गई थी, अब वह कह सकते हैं कि जब वह सुलझता है तो कभी इधर फिर गड़बड़ हो जाता है। तो अब सीटों को लेकर मामला यहां पर गड़बड़ा रहा है, सीटों के प्रत्याशी को लेकर भी मामला गड़बड़ा रहा है। पहले विवाद यह था कि आम आदमी पार्टी से कितनी सीटें मिलेगी, कितनी सीटें नहीं मिलेगी, मगर जब 4 और 3 का कॉम्बिनेशन बना, उत्तर पूर्वी सीट, उत्तर पश्चिमी सीट, तो उसके बाद चांदनी चौक सीट, तो ये 3 सीटें दिल्ली में जो 7 सीटें थी उस पर 4 सीटें आम आदमी पार्टी लड़ेगी, 3 सीटों पर कांग्रेस लड़ेगी, जिसमें 2 सीटों पर कह सकते हैं, एक सीटों पर, पर तो अभी प्रोटेस्ट हो रहा है, मगर एक सीट कन्हैया वाला है। तो वहां पर संदीप दीक्षित जो बैठक में पहुंचे थे, दिल्ली कांग्रेस की बैठक हो रही थी, उसके प्रदेश अध्यक्ष, उसके पर्यवेक्षक, उसके प्रभारी, वैसे तमाम नेता वहां पर मौजूद थे। उसी के बीच तीखी बहस होती है, कई सीनियर नेताओं में, कई जूनियर नेताओं में, कई जो अलग-अलग पार्टी से कांग्रेस में आए हैं उनको लेकर भी विवाद है। उसी में कन्हैया कुमार भी हैं। कन्हैया कुमार हाल ही में 3 साल पहले ही कांग्रेस में आए, अभी 3 साल हुआ भी नहीं है, मगर वह मुखर विरोधी रहे हैं भाजपा के, संघ परिवार के, मोदी और शाह पर जोरदार हमला बोलते हैं और भाजपा प्रवक्ताओं को तो वह जब डिबेट में बैठते हैं तो बोलने ही नहीं देते हैं। तो उनका एक विपक्ष के तौर पर ही चेहरा उनका बना, तो फिर वह कांग्रेस में जाना बेहतर समझे। मगर जब लोकसभा चुनाव लड़ाने की बात आई तो बिहार के बेगूसराय से जब वह लड़े थे तो यहां वैसी कुछ बात नहीं बन पाई, फिर उन्हें दिल्ली शिफ्ट किया गया। फिर दिल्ली जब शिफ्ट किया गया वहां पर भी विवाद है। उत्तर पूर्वी सीट से फिर उनका था, फिर संदीप दीक्षित कौन है? संदीप दीक्षित हैं शीला दीक्षित के बेटे, और भी जो वहां के अरविंदर सिंह लवली जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, तो उन लोगों की बैठक थी, उसमें कन्हैया कुमार को लेकर भी बात हुई थी। मगर उत्तर पश्चिमी सीट यानी कि उदित राज को जिस जो सीट देने की बात हुई, और सबसे बड़ी बात कि उस बैठक में उदित राज नहीं आए थे, ये भी बातें प्रमुखता से सामने आई है वहां से निकलकर। अब खबर यह है कि उस सीट के लिए वहां पर उनके कार्यकर्ता, उनके समर्थक प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि उनको टिकट न दी जाए। बता दें कि उदित राज खुद को समाज सेवी भी बताते रहे हैं, दलितों पीड़ितों, आदिवासियों के नेता के तौर पर भी उन्होंने अपनी पहचान को बनाने का प्रयास किया है। उसके तहत कह सकते हैं कि 2014 में उन्हें भाजपा से भाजपा से वह सांसद रह चुके हैं और 2019 में वह अमित शाह और मोदी पर डायरेक्ट टारगेट कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं किनारे लगते चले गए और भाजपा और संघ परिवार पर मुखर होकर वह विरोध करते हुए नजर आए थे। तो अब यहां से फिर कांग्रेस में चले जाते हैं 2019 लोकसभा के वक्त, मगर संसद में नहीं पहुंच पाते हैं। तो अब फिर उन्हें संसद में पहुंचाने के लिए कांग्रेस ने सीट टिकट दी थी, उनका नाम का, उनके नाम पर विचार हुआ था, उनके नाम की बातें आई थी, मगर अब उन पर विरोध शुरू हो गया है। विरोध कर रहे हैं कांग्रेस के कई सीनियर नेता जो चार-चार बार के विधायक रहे हैं, उन लोगों का भी आपत्ति सामने आया है। सामने मुखरता से विरोध में कन्हैया कुमार भी यह कहते हुए नजर आए हैं, अपने जो वहां पर विरोध कर रहे थे नेता, कि आप भाजपा की भाषा बोल रहे हैं। तो फिर बीच बचाव में कई और भी सीनियर नेता आए हैं, उन सभी का जैसे जैसे धीरे धीरे नाम आएगा हम सुनाने और बतलाने का प्रयास करेंगे। मगर अभी की जो सबसे बड़ी बात है वह यही है कि उदित राज को लेकर पूरी तरह से प्रोटेस्ट कर रही है कांग्रेस। वहां पर जो वहां पर प्रदेश का जो जिम्मा देखते हैं, जिम्मा संभालते हैं, उसमें कई सीनियर नेता, उसी में संदीप दीक्षित जो वहां से सांसद भी रहे हैं किसी जमाने में, और हमने बताया कि शीला दीक्षित के बेटे भी हैं। तो अब यहां पर जो, जो एक जो लड़ाई का जो बातें हुई यहीं से हुई, कन्हैया कुमार से शुरू हुई और उदित राज पर समाप्त हो गई। कन्हैया कुमार का तो बता चुके कि बिहार में उनके लिए कॉम्बिनेशन नहीं बन पाया तो दिल्ली ले जाया गया, मगर शुरू से ही कह सकते हैं कि घटाटोप थी। आम आदमी पार्टी से भी खूब रस्साकसी चली, वहीं एक सीट चांदनी चौक का भी है। तो अब समझ सकते हैं कि इस अंतरकलह से इस लोकसभा चुनाव में उसे कितना लाभ पहुंचेगा, कितना हानि पहुंचेगा, इसका जवाब आप भी सधे हुए शब्दों में, मर्यादित शब्दों में कमेंट बॉक्स में जाकर दे सकते हैं। मगर सबसे बड़ी बात यह है कि जो अभी जो प्रोटेस्ट हो रहा है उसमें जो उनके सीनियर नेता प्रदेश अध्यक्ष अरविंदर सिंह लवली जैसे नेता भी वहां पर मौजूद थे, उनकी मौजूदगी में इतनी बड़ी अंतरकलह सामने आई है। तो इससे ये बातें क्लियर हो रहा है कि भीतर खाने से, अंदर खाने से कह सकते हैं कि समर्थन देना न देना, हरवा देना, ऐसी बातें भी आई है। उनके समर्थक शांत हो जाएंगे, उनके समर्थक चुप हो जाएंगे, क्योंकि जैसे कभी शीला दीक्षित के समय के टाइम में हुआ था तो सीधे तौर पर अरविंद केजरीवाल के तरफ वह वोट ट्रांसफर होते हुए नजर आई थी। तब भी यह आरोप लगा था आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के घालमेल पर। अभी भी यह आरोप लग रहा है, वहां पर से बातें निकल कर आई है कि यहां पर कुछ लोग भाजपा को जिताने के लिए, यानी भाजपा की बी टीम जैसी बातें कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि वह अंतरकलह कितनी बड़ी है और दिल्ली में सीधे तौर पे किसको नुकसान पहुंच सकता है, किसको नहीं पहुंच सकता है। अभी तक कांग्रेस की कहें कि स्थिति 2014 की लोकसभा में यह थी कि वह 50 सीटों का आंकड़ा भी नहीं छू पाई।
फिर 2019 में तो विपक्ष में भी 14 और 19 दो लोकसभा से कांग्रेस विपक्ष में भी नहीं पहुंच पा रही है। और अभी ऐन मौके पर यह अंतरकलह बड़ी संगठनिक चूक और बड़ी ही धैर्य की वहां पर चूक कही जा सकती है कि सीनियर जूनियर नेता जो नए नए नेता आए हैं उन लोगों में एक कॉम्बिनेशन नहीं बनने की बातें मुखरता से सामने आ गई है। उनके कार्यकर्ता नेता प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ये तमाम बातें हमने बतलाने सुनाने का प्रयास किया। बाकी आप देख रहे हैं Eknews24 और औपचारिकता के लिए बता देता हूं, मेरा नाम रविकांत है। धन्यवाद।